आख वो मेरे समक्ष क्यों नहीं आता इसने मेरी माता का परण का दुरसास किया मैं उसकी छाती रोनना चाहता हूँ वो कायर कहां छुपा हुआ है क्या उसे अपने पुत्र की मृत्यू का समाचार अभी तक नहीं मिला मिल चुका है दुष्ट इसलिए उन्होंने तेरी मृत्यू बना कर मुझे भेजा है कौन है वे मैं वो हूँ जिसने देवराज इंदर को पराजित करके इंदर जीत की उपाधि प्राप्त की है मैं वो हूँ जिसके नाम से रण भूमी हर राती है मैं वो हूँ जिसके शत्रों ने उसे काल का दूसरा नाम समझा है जावर्ण पुत्र जुवराज मेगनाद हूं मैं अब तु अपना परिचेदे मैं किसी को जाने बिना उसका वद्द नहीं करता अच्छा ये बात है तो सुन तुमने देवराज को अवश्य पराजित किया होगा परन्तु मैं प्रभुश्री राम का सेवक हूं मुझसे लोहा लेना तुम्हें बहुत भारी पड़ेगा युवराज मेगनाद युद्ध में बाते करना समय नश्ट करना होता है और समय नश्ट करने से मुझे घ्रिना है यह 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 श्री राम कम माण में राम गुवश्री राम कर लाभ प्रुड़ा ज ही नियुटा है दोफ आफ आम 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 कि अधो अग्डिब घंठ इंधो थास! हुआ ओская घंठ अज़स इंध और स्काइब अगौन कर दो आधी परजापती प्रभू राम की जो इच्छा मैं आपके यश को कलंकित नहीं होने दूँगा जै श्री राम तेनिको ले चलो इसे लंकेश के दर्बार में सबस्तितhen कर जावधार, लंकेश पुत्र, इंड्रीष, जो वराज मेंनात, थे लंकेश के अपरादी को बंदी बनाकर dat Hiroda, because we economy adjust. क्याति है तक वघराई की था पनाज़की हो महाबली समराट लंकेश की जय हो। पिता श्री यही है वो हत्यारा जिसने अनुजाक्ष का वद्ध किया था। आपका अपराद ही आपके समक्ष है। लंकेश तुम्हें अपने पुत्र की शक्ति पर बड़ा गर्व है। इस भ्रह्म में मत रहना कि तुम्हारा पुत्र मुझे नागपाश में बांद के लाया है। यदि मैं चाहता तो इस ब्रह्म मस्त्र को वही रोक सकता था। भरन तु इसमें ब्रह्मा जी का अपमान होता। उनका यश्क लंकित होता। इसलिए मैं स्वयम की इच्छ से यहां आया हूँ। इसमें मेरा एक स्वात भी था। मैं देखना चाहता था। कि कौन है वह अभिमानी रावन जिसने मेरी माता सीता का परंग किया। देखो मेरी शक्ति ते श्री राम। ते श्री राम। कौन है तू। सबसे पहले अपना नाम बता। संसार मुझे पवन पुत्र हनुमान कहकर पुकारता है। परंटु मैं स्वयम को प्रभू श्री राम का सेवत मानता हूं। और इस समय तुम्हारे समक्ष रगुकुल नंदन श्री राम का दूद बनकर आया। मैं समझता हूं कि इस समय इतना ही परिचे परियाप थे। बड़ा लज्जाहीन और अपमान जनक है तेरा स्वर। कदाचि तुने रावण। लंका पते रावण लंकेश रावण का। नाम नहीं सुना। तुना है। जब से लंका आया हूं रावण का नाम सुन सुनकर मेरे कान पक गए। इससे पहले भी मैंने तुम्हारा नाम सुना था। और ये भी सुना था कि तुम बहुत प्रतापी राजा हूं। परन्तु यहां आकर ऐसा लगा कि इस प्रतापी राजा को राजनीती का ज्यान ही नहीं। क्या बक रहे तो। ठीक ही तो कह रहा हूं। मैंने तुम्हें अपने बद से अवगत करा दिया। पता दिया कि मैं दूठ हूं। पर तुमने अभी तक ना मेरे आसन का प्रबंद किया। और नहीं मुझे बैठने के लिए का। एक तुछ पूंच वाला वानर रावण को राजनीती सिखाने की चेश्ठा कर रहा है। मैं तुझे आसन नहीं दूँगा... मैं तुझे दूँगा मृतियू!!! मैं तुझे बैठने का अदेश नहीं, मरने का अदेश दूँगा ! अब तुभारी समझ में कोई बात नहीं आती तो मैं क्या करूँ swearer.. ठीक है, तुम आसन नहीं दोगे, तो मुझे स्वयम प्रबंद करना पड़ेगा, इस प्रकार खड़े खड़े तो मैं धक कर चूर हो जाओंगा हाँ, अब बोलो लंकेश, अब हम एक दूझे को बली भांती देख भी सकते हैं, और सुन भी सकते हैं मैं, तुम्हारा लंका आने का कारण जानना चाहता हूँ, वानर, मैं यह जानना चाहता हूँ, कि तुम ने मेरे संदर अशोक वादि का क्यों जाड़ दी, मैं यह जानना चाहता हूँ, कि तुमने मेरे प्रिये पुत्राक्षकुमार का बद क्यों किया, आने का कारण तुम्हें बता चुका हूँ, कि तु फिर सुन लो, जो तुम जैसे पापियों को उचित शिक्षा और डंड देते हैं, जिन्होंने शिव का धनुष तोड़ा है जिन्होंने खर, थूशन, प्रिश्रा और बाली जैसे महायोतां का वद किया, मैं उस प्रभुश्री राम का दूथ हूँ, जिनकी पत्नी को तुने चल से अपरण किया, और अशोक वाटेका में बंदी बना कर रखा है, बड़े भेंगे हाक रहे अपने स्वामी की भीरता क मुझे रिश्वास है कि तुझे रावण के बल का कोई अनुमान नहीं, कौन कहता है कि मुझे रावण के बल का अनुमान नहीं, वही महाबली रावण ना, जिसे सहस्रबाव ने रणशेत्र में कपास की भाती दुनकर रख दिया था, वही रावण ना, जिसे बाली तीन मा तक कांग में दाबे घूंता आप पस बस वानर बस यदि तो मेरा बंदी नहीं होता तो इसे खिशार तेरी जीपा काट कर यहां भैक के तो तुझे तेरा प्रादों का दंद आवश्च्छा मिलेगा वानर आवश्च्छा मिलेगा कैसा अप्राद वानर हूँ भूप में सताय तो वातिका से थोड़े से फल तोड़कर खा लिये तो यह कौनसा अप्राद है आ इस कारे में कुछ डालियां अवश्चे तूट गई फिर तुम्हारे सैने को ने मुझे पर आक्रमन कर दिया मैंने अपना बचाओ किया उन्होंने मुझे मारा मैंने उनकी पिटाए की अक्शकुमार को मैंने बहुत समझाया कि कि लॉट जाए पर वो नहीं माना मुझ से भल गया तो मैं क्या करता अए आए माल डालो इसे! इस एक शाणिसके शरीर के टुकडे टुकडे करतो! अरे देख के रहे हो! माल डालो इसे! डेश्री राव! रुख जाए! ठेहर जाए! ये क्या कर रहे हैं आप लोग? विबिशन! क्यों रोक दिया इन्हें? इसलिए भ्रात श्री, कि महान समराट रावन के सभागार में पूट नितिक और राजनितिक रीति का उलंगन हो, तो बड़े दुख की बात है! इतिहास इस अपरात के लिए कब इक्षमा नहीं करेगा! मुझे समझाओ कि तुम्हारा उदेश्च क्या है? दूद को चाहे वो जितनी भी धूर्तता का प्रदर्शन करे, मृत्यु दंड देना राजनीतिके विपरीत है भ्राता श्री! इसे मृत्यु दंड के अतरिक कोई और दंड दिया जा सकता है! परंदु इसे दंड तो अवश्य मिलेगा अनुज! मैं आपको दंड देने से नहीं रोग रहा! अनुज, वानर के शरीर का सबसे महतो पूर्ण अंग होता है! उसकी पूंच! उसे अपनी पूंच बहुत प्यारी होती है! इस स्वानर को भी यही दंड मिलना चाहिए! इसके पूंच के साथ पेल में भीगा कपड़ा बांद कर उसमें आग लगा देनी चाहिए! इसे भी आनंद आएगा! और जब यह अपनी पूंच गवाकर अपने स्वामी के पास पहुचेगा, तो उसे भी बड़ी प्रस्थनता होगी! जब आएगा, जब आएगा दो देनी चाहिए! जब अनिको, इसके पूंच पर कपड़ा बांदो, और इसमें आग लगा दो! जुवाग या आफर कोया काई या, ताहर करी कि अवांट ही हम ही हम ही हम करो, चुछ मिराँ harms, चुछ मिराँ करो, करो! कर दो, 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 एफ आयों! ज्सिरन! ज्सिरन! कर दो, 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 क राज मुकुटभू पर गिरे अहंकार के हाथ सोने की लंका जले सिंघासन के साथ प्रलय मचा कर ही रुका महावेर का रोश रामकाज पूरा किया तब पाया संकोश तब पाया संकोश